तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सुपर टेस्टी, सुपर अमेजिंग और super easy refreshing Holi special paan ice cream.
है कोई आइस? नहीं।
सिर्फ दो मिनट में आप मिक्सी में बनाएंगे, ना कोई गैस जलाना, ना कोई मशीन, ना कोई लंबा फेंटना और ना ही कोई कंडेंस मिल्क, ना कोई अंडा। इतनी आसान तरीका कि कोई भी बना ले। तो चलिए शुरू करते हैं।
हाय एवरीवन, मैं हूं पारुल, cook with Parul में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
अब paan नवाबी ice cream बना रहे हैं तो सबसे पहले हमें तैयार करना होगा paan मसाला, यानी वो जो paan की ice cream होती है ना, उसमें जो paan वाला मसाले का फ्लेवर आता है, बस वही क्विक एंड इजी तरीका। तो आप लीजिए ग्राइंडिंग जार। ग्राइंडिंग जार में सबसे पहले मैं डाल रही हूँ हरी सौंफ, सिंपल जो लखनवी सौंफ होती है वो ले लीजिए, जो भी सौंफ आपके पास घर में हो वो ले लें। तो यहाँ मेरे पास ये लखनवी सौंफ है, तो ये मैं ये वाली ले रही हूँ जो माउथ फ्रेशनर में पड़ती है ना, मैंने वो ली है, आप कोई भी ले सकते हैं। तो मैं डाल रही हूँ लगभग तीन बड़े चम्मच, ऑलमोस्ट तीन बड़े चम्मच है। और अब इसमें जाएगा दो बड़े चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट, यानी नारियल का बुरादा, जिसे आप खोपरे का बूरा भी बोलते हैं, सूखा नारियल होता है ना, बस वही। तो ये हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच। मतलब पहले हम ना वो paan वाला जो paan का मसाला बनाता है ना paan लगाते वक्त, बस ये वही चीज है। अब यहां पर हम डालेंगे नेक्स्ट गुलकंद, जो paan की जान होता है, paan में लगाता है ना गुलाब के फूलों से बना हुआ गुलकंद, इजीली इसके बॉक्सेस मिल जाते हैं। सभी चीजों का ऑनलाइन परचेज करने का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। ये गुलाब के फूल से बनता है और चीनी से। तो ये मैं डाल रही हूँ लगभग मान के चलिए दो बड़े चम्मच। मतलब ये सब चीजें वो हैं जो बहुत ही रिफ्रेशिंग होती हैं, ठंडक देती हैं शरीर को और दिमाग को, और होली के लिए तो बहुत ही स्पेशल है, क्योंकि ये चीजें हम होली पर ठंडाई हुए, paan की ice cream हुई, सभी के घर में ज्यादातर आती ही है। तो अब की बार ना आप ऐसे प्लीज जरूर बनाइएगा, मस्त बनेगी एकदम। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटी चम्मच इलायची पाउडर। paan वाला भी डालता है ना, इलायची लगाता है paan में, तो बस ये मैं वो डाल रही हूँ। सबसे जरूरी चीज, क्योंकि भाई paan ice cream बना रहे हैं तो paan का डलना तो बिल्कुल बनता है। यहाँ मैं ले रही हूँ तीन paan के पत्ते। आप किसी भी paan की शॉप से या कोई भी जो फूल वाली शॉप होती है ना, उनके पास paan के पत्ते इजीली मिल जाते हैं। तो ये मैंने paan के पत्ते तीन लिए हैं। आप paan का पत्ता लें और पीछे से इसको इस तरह से कट करके निकाल दें और फिर इसके छोटे-छोटे पीसेस में आप paan के पत्ते को डिवाइड कर लें। paan की ice cream में ये जो paan के पत्ते हैं जो रिफ्रेशिंग फ्लेवर देते हैं, कलर देते हैं, मतलब मजा आ जाता है। सच मानिए शादी वगैरह में जब बहुत तरीके की ice cream मिठाइयाँ होती है ना, मैं सब छोड़ देती हूँ, इसको जरूर खाती हूँ। तो आप भी मुझे बताइएगा कि आपकी कौन सी फेवरेट है और आपको paan ice cream कितनी पसंद है। और अब तो मैं आपको इतना आसान तरीका बता रही हूँ कि आप इजीली कभी भी बनाएंगे घर में।
और ये जो हम paan का मसाला बना रहे हैं ना, चाहे तो वो जो paan वाला होता है उससे आप अगर बोलेंगे तो वो पूरा paan का मसाला आपको बना के दे देगा एक पैकेट में, तो वो डायरेक्टली भी यूज किया जा सकता है। तो अब इसमें डाल देते हैं तीन paan के पत्ते क्रश करके। और अब अपनी Ice cream को और भी ज्यादा सुपर टेस्टी और बिल्कुल जो बाजार की अमूल वाली paan नवाबी आती है वैसा बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ लगभग दस काजू, लगभग छह सात बादाम। ये चीजों से जो Ice cream है एकदम रॉयल आपकी paan नवाबी अपने नाम की तरह बनेगी। और लेंगे कुछ लगभग चार पांच डेट्स यानी कि खजूर। बस आप इस तरह से लें खजूर और इसको छोटे छोटे पीसेस में कर लें कट। और इसमें लगभग दो बड़े चम्मच के करीब मैं खजूर डाल रही हूँ कटे हुए। ड्राई फ्रूट्स डालना पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आप लाइक करें तो डालें, वरना इसके बगैर भी आप तैयार कर सकते हैं। लेकिन हम paan नवाबी बना रहे हैं ना, तो अपने नाम की तरह रॉयल होनी चाहिए। अब हम कर लेंगे इन सभी चीजों को बढ़िया से चर्न यानी कि ब्लेंड कर लेंगे और एक paan मसाला तैयार हो जाएगा। और ये लीजिए, मैंने paan की बेहतरीन मसाला यानी कि चटनी जैसे तैयार कर ली है। इतनी बढ़िया खुशबू आ रही है कि इसको आपको बनाते बनाते वक्त तक ही ना आप ये थोड़ा सा खा भी लेंगे। एकदम रिच क्रीमी क्रीमी paan नवाबी Ice cream मार्केट जैसी बनाने के लिए मैं यहाँ ले रही हूँ सिंपल फ्रेश क्रीम। वो जो सिंपल टेट्रा पैक्स आते हैं ना, हर जगह इजीली मिल जाते हैं फ्रेश क्रीम के। आप किसी भी ब्रांड की फ्रेश क्रीम ले सकते हैं या आप हैवी क्रीम का भी यूज कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट बिना बर्फ जमे, बिना खराब हुए आपकी Ice cream यूं ही तैयार हो जाएगी, बगैर ज्यादा सामान के, बगैर पकाए हुए। क्रीम बस आपको ध्यान रखना है एकदम चिल्ड लेनी है, बिल्कुल ठंडी। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ पांच बड़े चम्मच चीनी। आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज्यादा कर सकते हैं, लेकिन ठंडी चीजें बनने के बाद थोड़ी Ice cream वगैरह कम पता चलती है मीठी, तो आप अच्छे से ही डालें। तो लगभग पांच बड़े चम्मच यानी आधे कप के करीब मैं चीनी डाल रही हूँ। यहाँ पर आपको कोई भी कॉर्नफ्लावर वगैरह किसी चीज की जरूरत नहीं है, ना ही कोई कंडेंस मिल्क की। बिल्कुल मार्केट जैसी Ice cream एकदम फर्म और बहुत ही क्रीमी बने, उसके लिए मैं एक चीज और ऐड कर रही हूँ और वो है मिल्क पाउडर। किसी भी ब्रांड का जो सिंपल दूध का पाउडर होता है ना, जैसे चाय वगैरह भी बनाते हैं, कोई भी ले लीजिए। इसका क्या काम होता है, ये फर्मनेस देता है Ice cream में, साथ ही साथ जो भी पानी का कंटेंट अगर ज्यादा रहेगा तो इसको अब्जॉर्ब कर लेता है, तो इससे Ice cream और भी ज्यादा क्रीमी और बढ़िया बनती है। इसको डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। तो ये मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच। अगर यहाँ पर आप व्हिप क्रीम यानी हैवी वाली क्रीम यूज कर रहे हैं जिससे आप केक वगैरह सजाते हैं, तो फिर आप मिल्क पाउडर ना डालें। बिल्कुल बाजार जैसी paan ice cream की ब्रिक जैसा कलर आए तो मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ग्रीन फूड कलर। आपके पास पाउडर फॉर्म में हो तो वो भी डाल सकते हैं। तो लगभग दो से तीन पिंच हम ग्रीन फूड कलर डालेंगे अच्छे कलर के लिए। चाहे तो आप इसके बगैर भी बना सकते हैं। और बस अब कुछ नहीं करना है, इसको कर लेते हैं बढ़िया से एक से डेढ़ मिनट के लिए ब्लेंड। और ये लीजिए, मैंने बढ़िया से Ice cream को ब्लेंड कर लिया है। वाह, ये देखिए कितना प्यारा इसका कलर आ गया है और बर्फ जमने का तो सवाल ही नहीं है ना, क्योंकि हमने तो इसको क्रीम से बनाया है। तो बस अब Ice cream को जमाते हैं। तो उसके लिए आप लीजिए एयर टाइट कोई भी बॉक्स या आपके पास टिफिन बॉक्स हो वो ले लीजिए। सिंपल किसी भी बॉक्स में आप Ice cream को जमा सकते हैं। बस यहाँ पर आपको ये जरूर याद रखना है कि आप इसे डेढ़ दो मिनट बढ़िया से ब्लेंड करें। जितना अच्छा ब्लेंड करेंगे इसमें एयर पॉकेट्स क्रिएट होंगी, जिसकी वजह से आपकी जो Ice cream है वो बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट और क्रीमी क्रीमी बनेगी। इसको थोड़ा सा और मैं डेकोरेट कर रही हूँ, तो उसके लिए मैं यहाँ मैंने ली है थोड़ी सी मल्टी कलर टूटी फ्रूटी और साथ में बारीक कटे हुए पिस्ता और बादाम और जरा सी सौंफ ऊपर से डाल देंगे ना, फिर जब आप खाएंगे Ice cream तो मुंह में आएगी, दिखेगी भी सुंदर और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगी। ये सब डालना पूरी तरह से ऑप्शनल है, चाहे तो आप किसी भी ड्राई फ्रूट से सजा सकते हैं या प्लेन इसी तरह भी बना सकते हैं। मैं इसको वो paan नवाबी वाला लुक दे रही हूँ, इसलिए मैं ये सब डाल रही हूँ। तो चलिए अब फटाफट से इसको कर देते हैं ऊपर से कवर। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ली है सिंपल ये जो दूध के पैकेट आते हैं ना, इसको मैंने वॉश करके सुखा दिया था। कोई भी प्लास्टिक शीट या सिल्वर फॉइल पेपर हो वो, या क्लिंग रैप हो या उससे किसी से भी आप इसकी ऊपर की सतह को कवर कर दें। ध्यान रखें इस तरह टच करते हुए आपको कवर करना है। कवर करने से जो हमारी Ice cream है उसमें ऊपर बर्फ नहीं आएगी, यानी आइस क्रिस्टल्स नहीं आएंगे और अंदर प्रॉपर कूलिंग होगी। और बस इस पर लगाइए इस तरह से लिड और ढक्कन लगा के इसको अब हम जमने के लिए रखेंगे फ्रीजर में लगभग सात से आठ घंटे के लिए, या फिर आप इसे ओवरनाइट भी रख सकते हैं। ये डिपेंड करेगा आपकी फ्रीजर की कूलिंग पर। मेरे पास थोड़ा सा Ice cream का बेस बच गया है, तो अगर आपके पास इस तरीके की छोटी छोटी मटकी हो, मटकी पर Ice cream तैयार कर सकते हैं। तो मैं एक इसको भी फिल कर लेती हूँ, ब्यूटीफुल। और बस इसको भी ऊपर से कर देते हैं कवर। लीजिए तो अब तैयार हो जाएगी हमारी मटका paan kulfi. तो चाहे तो इस तरह भी आप जमा सकते हैं। तो इसे भी रख देती हूँ मैं फ्रीजर में। सात से आठ घंटे हो चुके हैं, तो चलिए Ice cream को चेक कर लेते हैं। और मैंने मटका paan kulfi पहले ही खोल ली थी क्योंकि बिल्कुल रुका नहीं जा रहा था। और आप देख सकते हैं इसकी लुकिंग कि ये कितनी सुंदर लग रही है। खाएंगे ना तो आप खाते रह जाएंगे, माइंड ब्लोइंग। ठंडी ठंडी क्रीमी जबरदस्त वाली हमारी paan नवाबी Ice cream. तो चलिए इसे भी चेक कर लेते हैं। वाह, परफेक्ट। आप देख सकते हैं एकदम बढ़िया हमारी paan नवाबी Ice cream है बिल्कुल तैयार। तो चलिए करते हैं सर्व। सुपर। और ये देखिए मेरे निकालने से आप देख सकते हैं जबरदस्त क्रीमी क्रीमी, अभी काफी ठंडी है इसलिए मैं आपको बोल रही थी कि आप इसे थोड़ी देर बाद सर्व करें, जिससे कि थोड़ा सा आपको स्कूपिंग आउट में आसानी हो जाए। जबरदस्त क्रीमी, बहुत ही इजी, जैसे आपने देखा इसको बनाना कितना आसान है। मस्ट ट्राई रेसिपी है फ्रेंड्स। और अब आप मार्केट से मत लीजिएगा, इसका ऊपर की लुकिंग और टेक्सचर देखिए। और थोड़ा सा इसको गार्निश कर देंगे टूटी फ्रूटी से। और ये लीजिए बिल्कुल तैयार है हमारी जबरदस्त रॉयल सुपर अमेजिंग और सुपर टेस्टी क्रीमी क्रीमी paan नवाबी Ice cream. लग रही है ना एकदम टेम्पटिंग। और ये देखिए है कोई आइस? नहीं ना, बिल्कुल आइस नहीं जमेगी, सच मानिए। आप इसका टेक्सचर देखिए, कोई विश्वास नहीं करेगा कि ये आपने घर में बनाई है। इसके सामने आपकी बाजार की paan ice cream तो कुछ भी नहीं है। शादी वगैरह में जो आप खाते हैं, आप भूल जाएंगे जब आप इसे बनाएंगे। हम्म, अमेजिंग। प्यारी प्यारी मटका paan ice cream भी कितनी सुंदर दिख रही है। जरूर बनाइए और मुझे अपने प्यारे कमेंट्स में जरूर बताइए कि आपको आज की ये रॉयल स्टाइल की paan नवाबी ice cream कैसी लगी। 100% क्रीमी बनेगी फ्रेंड्स। जो भी टिप्स मैंने आपके साथ शेयर की हैं वैसे ही बनाएं, बहुत ही पसंद आएगी आपको। और होली के लिए तो मस्ट ट्राई रेसिपी है। सभी को दीजिए, घर में बनाइए ये paan नवाबी रॉयल Ice Cream और होली का एंजॉय कीजिए। आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है फ्रेंड्स तो प्लीज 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 लाइक जरूर कीजिए, सभी फैमिली फ्रेंड सोशल साइट्स पर शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इसी तरह अपना प्यार मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी जरूर दें। सभी रेसिपीज की डिटेल्स आप मेरी वेबसाइट CookwithParul dot com पर देख सकते हैं। Thank you for watching cook with Parul. जय हिंद, जय भारत।